नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख और आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में फिर खटास आ गई है। इस बार बात देश की बेटी की है। पाकिस्तानी दामाद ने देश की बेटी को फिर से बड़ा दर्द और धोखा दिया है। आप समझ ही चुके होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हां, बात हो रही है टेनिस स्टार सानिया मिर्जा और पाक क्रिकेटर शोएब मलिक के। इन दोनों की लव स्टोरी के विलन साबित हुए हैं पति शोएब मलिक। भारतीय टेनिस खिलाड़ी और पत्नी सानिया मिर्जा से अलग होने की खबरों के बीच पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान शोएब मलिक ने तीसरी शादी रचा ली है। मलिक ने पाकिस्तानी एक्ट्रेस सना जावेद को अपना जीवन साथी चुना है। मलिक ने खुद यहां पर Instagram पर शादी की तस्वीरें पोस्ट की हैं। शादी की खबरें आते ही social media पर हलचल मच गई। सानिया और शोएब एक्स पर ट्रेंड करने लगे। एक यूजर ने एक्स पर लिखा है, शोएब मलिक और सना जावेद ने शादी कर ली है, ये खबर आज इंटरनेट पर आग लगा देगी। हिमांशु नाम के यूजर ने Twitter पर लिखा है, इंसान पूरी तरह से एहसान फरामोश होते हैं। सानिया मिर्जा शोएब मलिक एक ड्रीम कपल की तरह लगते थे। पूरे भारत में विवाद पैदा हुआ और सानिया ने शोएब से शादी के लिए स्ट्रगल किया और अब शोएब ने सना जावेद से शादी कर ली है। उनके और सानिया के बीच सेपरेशन की अफवाहें हैं। ये उनका निजी मामला है, लेकिन दिल तोड़ने वाला है। आपको बता दें कि शोएब ने सानिया से 2010 में शादी की थी, जिसके बाद आयशा सिद्दीकी ने सामने आकर सबको बता दिया था कि वो शोएब मलिक की पहली पत्नी हैं और बगैर तलाक लिए वो दूसरी शादी नहीं कर सकते। उस वक्त शोएब ने आयशा की बातों को नकार दिया था, लेकिन जब मामला बढ़ा तो उन्होंने आयशा से तलाक ले लिया था। शोएब ने सानिया से शादी के बाद पहली पत्नी आयशा से तलाक लिया था। सानिया से तलाक और शोएब और सना शादी का एक संकेत सानिया के हालिया Instagram पोस्ट पर ही मिल गया था। एक यूजर ने सानिया का समर्थन करते हुए लिखा, उस औरत ने अपने पूरे देश का विरोध किया और तुमसे शादी की। लोगों ने उसके नेशनल कमिटमेंट पर सवाल उठाए और जाने क्या-क्या नाम दिए। लोगों ने उनके लिए नफरत फैलाई और तुम उसे इस तरह धोखा देते गए। वाह यार, बहुत खूब पुरुषों। एक यूजर ने सना जावेद के Instagram अकाउंट का स्क्रीनशॉट शेयर करके लिखा है, अगर आप लोगों को इस शादी पर अभी भी शक हो तो यहाँ देख लीजिए, इसमें सना ने अपना नाम बदलकर सना शोएब मलिक कर दिया है। वहीं एक यूजर ने मजे लेते हुए लिखा है, अब समझ आया कि शोएब गेम शो जीतो पाकिस्तान में इतने उत्साहित क्यों थे। दरअसल इस शो में सना के साथ शोएब भी थे। हालांकि कई लोग ये भी कह रहे हैं कि जो हुआ अच्छा हुआ, जो सानिया की जिंदगी से शोएब चले गए वो उनके लिए ठीक नहीं थे। यानी इस मुश्किल घड़ी में पूरा देश बेटी सानिया मिर्जा के समर्थन में खड़ा नजर आ रहा है। भारत की पूर्व टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा और स्टार क्रिकेटर शोएब मलिक के तलाक की खबरें काफी वक्त से social media पर बनी हुई थी। इस बीच अब शोएब ने सभी के होश उड़ाते हुए मशहूर पाकिस्तानी एक्ट्रेस सना जावेद से निकाह कर लिया है। कपल ने शादी की तस्वीरें शनिवार 20 जनवरी को social media पर साझा की। आधिकारिक तौर पर इसका ऐलान भी कर दिया।
ऐसे में अब हर कोई ये जानने के लिए बेताब हो गया है कि आखिर वो कौन है जिसके लिए शोएब ने सानिया को छोड़ने के लिए भी तैयार हो गए। सना जावेद पाकिस्तान की जानी मानी एक्ट्रेस हैं। पाक इंडस्ट्री में उन्होंने अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत 2012 में शहरेज़ाद से की थी। इसी साल यहाँ पर सना जावेद कई टीवी शोज के लिए भी कास्ट की गई। पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक ने 41 साल की उम्र में ये तीसरी शादी की है। ये शोएब मलिक की तीसरी शादी है, वहीं सना जावेद की भी ये दूसरी शादी है। पिछले काफी वक्त से सानिया और शोएब की तलाक की खबरों से बाजार गर्म था। वहीं हाल ही में सानिया ने एक पोस्ट में तलाक और शादी को मुश्किल बताते हुए एक पोस्ट साझा की थी, जिसके बाद से ही उनके तलाक की खबरें और तेज हो गई थी। सानिया मिर्जा ने 17 जनवरी को लिखा था कि तलाक मुश्किल है। उन्होंने अपने Instagram अकाउंट पर स्टोरी लगाकर इंग्लिश में लिखा था, शादी मुश्किल है, तलाक मुश्किल है, अपनी मुश्किलें खुद चुनें, जीवन आसान नहीं, यह हमेशा ही मुश्किल रहेगा, लेकिन हम मुश्किल को चुन सकते हैं, ध्यान से चुनें। तो यहाँ पर सानिया मिर्जा का जो दर्द था वो इनके इस पोस्ट से साफ झलका। शोएब मलिक का यह तीसरा निकाह है। वहीं इस शादी को लेकर सानिया के पिता अब शोएब मलिक की तीसरी शादी से जो अफवाहें थी उन पर उन्होंने विराम लगाया है। शोएब मलिक की तीसरी शादी पर सानिया मिर्जा के पिता का रिएक्शन सामने आया है। सानिया के पिता इमरान मिर्जा ने बताया कि ये एक खुला था। इमरान मिर्जा का ये रिएक्शन वायरल हो रहा है। तलाक और खुला में ज्यादा अंतर नहीं होता। आपको बता दें कि अलग होने का फैसला जब औरत लेती है तो उसे खुला कहते हैं। यही फैसला जब मर्द की तरफ से आए तो उसे तलाक कहते हैं। तलाक के बाद भी लगातार तीन महीनों तक औरत शौहर के घर में रहती है। कुरान और हदीस में भी इसका जिक्र है। सानिया के पिता के बयान से साफ है कि सानिया की तरफ से ही यहाँ पर अलग होने का फैसला लिया गया था और जो उन्होंने पोस्ट यहाँ पर सत्रह जनवरी को साझा की थी उस पोस्ट से भी समझा जा सकता है कि उन्होंने बड़े दर्द के साथ ये फैसला लिया, यानी खुला का जिक्र किया गया है। और हमने जैसा आपको बताया कि खुला और तलाक में जो अंतर होता है, अगर कोई मुस्लिम महिला खुद से यहाँ पर अलग होने का फैसला लेती है तो उसे खुला कहा जाता है, जबकि अगर यहाँ पर मुस्लिम जो पुरुष है वो अगर यहाँ पर अलग होता है तो उसे तलाक कहा जाता है। शोएब मलिक और सानिया की जो शादी है वो 12 अप्रैल 2010 को हुई थी। शादी के 8 साल बाद यानी 2018 में उनके बेटे इजहान मिर्जा मलिक का जन्म हुआ था। शोएब मलिक अब भी प्रोफेशनल क्रिकेट में एक्टिव हैं। वहीं सानिया ने पिछले साल टेनिस से संन्यास ले लिया था। सानिया मिर्जा ग्रांड डबल्स में छह बार चैंपियन रह चुकी हैं। सानिया ने डबल्स में जो छह ग्रांड स्लैम खिताब जीते हैं उसमें तीन मिक्स डबल्स और इतने ही वुमेन्स डबल खिताब शामिल हैं। सानिया ने अपना आखिरी ग्रांड स्लैम 2016 में ऑस्ट्रेलिया ओपन की महिला डबल्स खिताब जीतकर हासिल किया था। शोएब मलिक ने जो किया है वो उन्होंने शरिया और इस्लामिक कानून के मुताबिक किया, यानी इस्लाम उन्हें चार शादियां करने का अधिकार देता है। इस अधिकार से बेटियों की जिंदगी जहन्नुम बनी हुई है। अब मोदी सरकार भी इस समस्या को जड़ से खत्म करने के लिए एक देश एक कानून की पैरवी कर रही है।
अगर ये कानून लागू होता है तो देश की मुस्लिम बहनों और बेटियों को इस तरह के जुल्मों से निजात मिल जाएगी। हालांकि देश की आजादी के बाद से समान नागरिक संहिता या यूनिफॉर्म सिविल कोड की मांग चलती रही है। इसके तहत इकलौता कानून होगा जिसमें किसी धर्म, लिंग और लैंगिक झुकाव की परवाह किए बगैर यहाँ पर एक समान कानून होगा। यहाँ तक कि संविधान कहता है कि राष्ट्र को अपने नागरिकों को ऐसे कानून मुहैया कराने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन एक समान कानून की आलोचना देश का हिंदू बहुसंख्यक और मुस्लिम अल्पसंख्यक दोनों समाज करते आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के शब्दों में कहें तो ये एक डेड लेटर है। पीएम मोदी के नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार इस पर विचार जो है वो कर रही है और इसे लागू करने की पैरवी कर रही है। समान नागरिक संहिता या यूनिफॉर्म सिविल कोड का अर्थ सेकुलर कानून होता है जो सभी धर्म के लोगों के लिए समान रूप से लागू होता है। समान नागरिक संहिता का उल्लेख जो है वो भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद चवालीस में है। इसमें नीति निर्देश दिया गया है कि समान नागरिक कानून लागू करना हमारा लक्ष्य होगा। समान नागरिक संहिता सियासी मुद्दा रहा है जिससे वोट बैंक बनते बिगड़ते रहे हैं। इस सिलसिले में उन्नीस सौ पिचासी का शाहबानो केस अहम माना जाता है। शाहबानो मामले में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि 60 साल की शाहबानो तलाक के बाद अपने पति से गुजारा भत्ता पाने की हकदार हैं, लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कड़े विरोध के बाद उस वक्त के प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने संसद के जरिए इस फैसले को पलटवा दिया था। ये किसी भी धर्म या जाति के सभी निजी कानूनों से ऊपर होता है। विश्व के अधिकतर आधुनिक देशों में ऐसे कानून लागू हैं। इसके तहत संपत्ति में अधिकार, शादी, तलाक, गुजारा भत्ता, बच्चा गोद लेने और वारिस तय करने जैसे मुद्दों पर सभी के लिए एक कानून होगा। भारत में इस समय संपत्ति के अधिग्रहण और संचालन का अधिकार, गोद लेना और तलाक के नियम हिंदुओं और मुसलमानों और ईसाइयों के लिए अलग-अलग हैं, यानी जितने धर्म हैं उन सभी के अपने अलग-अलग कानून हैं। भारत में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इसे इस्लामिक नियमों और सिद्धांतों में हस्तक्षेप बताते हुए इसका विरोध करता रहा है। दूसरी पक्ष में यहाँ पर अगर तीन तलाक जैसे मुद्दों का विरोध करते हुए कहता है कि ऐसे मुद्दों का एक हल समान नागरिक संहिता ही है, यानी यहाँ पर एक यूनिफॉर्म सिविल कोड जो कानून है अगर वो लागू होता है तो सबके लिए एक जैसे कानून होंगे। आपको बता दें कि एक अन्य फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने इद्दत की अवधि के बाद मुस्लिम महिलाओं को गुजारा भत्ता दिए जाने का फैसला सुनाया और इद्दत तलाक के बाद की वो अवधि होती है जिसमें महिला दूसरी शादी नहीं कर सकती। दक्षिणपंथी हिंदूवादी संगठन समान नागरिक संहिता की मांग मुस्लिम पर्सनल लॉ के कथित पिछड़े कानूनों का हवाला देकर उठाते रहे हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत तीन तलाक वैध था, जिसके तहत मुसलमान फौरन तलाक दे सकते थे, लेकिन मोदी सरकार ने साल 2019 में इसे आपराधिक बना दिया है। बीजेपी का चुनावी घोषणा पत्र कहता है कि जब तक भारत समान नागरिक संहिता नहीं अपना लेता तब तक लैंगिक समानता नहीं हो सकती।
सानिया मिर्जा जैसी सशक्त महिला के साथ ये सब हो सकता है तो सोचिए देश की उस आम महिला के बारे में जो अपने अधिकारों के बारे में भी नहीं जानती। ऐसे में देश में एक बार फिर से यूसीसी कानून की मांग तेज हो गई है और यहाँ पर जिस तरह से ये मामला सामने आया है उसने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। तो क्यों ना यूसीसी को लागू किया जाए, यहाँ पर सभी के लिए एक जैसा कानून हो और यहाँ पर उसी कानून के दायरे में सब यहाँ पर आए। तो इसी तरह की पैरवी यहाँ पर मोदी सरकार लगातार करती रही है। जिस तरह से सानिया मिर्जा का ये पूरा मामला सामने आया है उसने एक बार फिर इस मुद्दे को हवा दे दी है। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।